डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर खबरों में है। डोनाल्ड ट्रंप जो है जनवरी 20 2025 से जो है वो राष्ट्रपति का कार्यकाल संभालेंगे और लेकिन उन्होंने अभी कल जो है सोशल मीडिया पर जो है ये वादा किया है कि अपने राष्ट्रपति का कार्यकाल शुरू करने के पहले ही दिन में वो जो है कनाडा, मैक्सिको और चीन पर जो है वो अतिरिक्त टैरिफ लगाने जा रहे हैं। यानी कि जो कनाडा, मैक्सिको और चीन के उत्पाद हैं जो अमेरिका में बिकते हैं वो बहुत ज़्यादा महँगे होने वाले हैं। तो कनाडा और मैक्सिको जो हैं वो अमेरिका के पड़ोसी देश हैं और ट्रंप को इस बात का गुस्सा है कि जो बड़े पैमाने पर घुसपैठ जो है इन दोनों दोनों सीमाओं से हो रही है और इसके अलावा जो फेंटानिल नाम का जो सिंथेटिक ड्रग है वो भी बड़े पैमाने पर जो है अमेरिका में आ रहा है। इसको लेकर के और वहाँ के जो युवा हैं, जो अमेरिका के युवा हैं वो बड़े पैमाने पर बर्बाद हो रहे हैं। तो इन मुद्दों को लेकर के जो है काफ़ी नाराज़गी है और जो है इसी के लिए जो है ट्रंप ने यह कहा है कि मेक्सिको और कनाडा पर जो है 25 परसेंट टैरिफ लगाएँगे और चीन जो है, चीन पर पहले से ही काफ़ी टैरिफ लगा हुआ है। तो ट्रंप ने कहा कि उस पर हम 10 परसेंट और ज़्यादा टैरिफ लगाएँगे जिससे कि चीन का सामान जो है वो अमेरिका के बाज़ार में उतना ज़्यादा महँगा हो जाएगा। इससे जो है कनाडा में काफ़ी हड़कंप मचा हुआ है और बाकी भी देश बाकी भी देशों में हड़कंप मचा हुआ है क्योंकि अगला नंबर किसका है, अगला अगला जो है किस देश के उत्पादों पर जो है ट्रंप वो टैरिफ लगाने की मांग करने वाले हैं, टैरिफ लगाने की घोषणा करने वाले हैं, इसको लेकर के दुनिया भर में बातें होने लगी हैं। तो अब इसमें जो है भारत को लेकर के ये कहा जा रहा है कि भारत जो है संभवतः जो जो टैरिफ है, टैरिफ का जो एक हमला होने वाला है पूरे देश में कई देशों पर, भारत संभवतः उससे बच सकता है। ऐसी उम्मीद जताई जा रही है क्योंकि जो है ये ज़रूर है कि ट्रंप का व्हाइट हाउस में वापसी जो है भारत पर फिर से सतर्क निगरानी लाने की संभावना है, यानी कि भारत को बहुत ही क्लोजली वॉच किया जाएगा कि अमेरिका के उत्पादों का जो है भारत में कितनी खपत है और भारत में उन पर कितना टैरिफ लगाया जाता है। ये तो पहले से भी वो चुनावी अभियान में भी कहते रहे हैं और अपने चार साल के पहले कार्यकाल में भी वो इस बारे में बात करते रहे। आ, लेकिन अक्टूबर में जो है ट्रंप ने भारत को सबसे बड़ा शुल्क लगाने वाला देश बताते हुए पलटवार शुल्क लगाने की रिटेलिएटरी टैरिफ जो है लगाने की जो है उन्होंने घोषणा धमकी दी थी। और ट्रंप ने अपने अभियान के दौरान जो है आ, आ, जो है कई प्रकार के आयातों पर जो है 10 से 20 परसेंट का जो है टैरिफ लगाने की योजना बनाई थी। अब इसमें जो समझने वाली बात है वो ये है कि जहाँ पर जो भारत का मामला है, भारत जो है इसके बारे में हमें थोड़ा समझना पड़ेगा, है ना। मैं इस खबर को देख रहा था, है ना।
हाँ तो इसमें जो है ये एक हैं शिव नादर विश्वविद्यालय के अतिथि प्रोफेसर मनीष पंत। इन्होंने ये आकलन किया है कि भारत अभी ट्रंप के टैरिफ जो टैरिफ का जो आंदोलन चल रहा है, उसके दायरे में नहीं आएगा, है ना? आ, वो जो है माने उनका ये कहना है कि ट्रंप जो है मुख्य रूप से उन देशों को निशाना बनाएँगे जिनके साथ अमेरिका का व्यापार बहुत अधिक है। भारत वस्त्रों के मामले में इतना महत्वपूर्ण नहीं है, वह भारत में सेवाओं के आउटसोर्सिंग को लेकर शोर मचा सकते हैं, लेकिन इसके बारे में वह बहुत कुछ कर नहीं सकते, है ना? क्योंकि भारत जो है एसेंशियली सर्विसेज के मामले में ज़्यादा जुड़ा हुआ है अमेरिका से। हालाँकि इधर जो है बीते पाँच साल में जो है जो मैन्युफैक्चरिंग को लेकर के भी जो है दोनों में काफ़ी जो है इंटरडिपेंडेंस हुआ है भारत और अमेरिका में, लेकिन फिर भी सर्विसेज जो है एक बड़ा कंपोनेंट है भारत और अमेरिका अमेरिका के बीच में संबंधों का। तो इसलिए जो है यह उम्मीद की जा रही है कि बाहर कि ट्रंप सरकार इस पर शोर मचा सकती है, लेकिन बहुत कुछ कर पाएगी ऐसा संभावना कम है है ना? फिर उन्होंने फिर जो है जो समग्र शुल्क में वृद्धि नहीं करेंगे ऐसी उम्मीद है, क्योंकि वो जो है, जो जैसे जो बाहर का सामान सस्ता मिल रहा है अमेरिकी बाज़ार में, अगर वो टैरिफ लगाते जाएँगे सभी पर तो सभी सामान जो है महँगे हो जाएँगे और इससे जो है अमेरिकी जनता में नाराज़गी फैल सकती है। तो इसलिए जो है वो कुछ चुनिंदा जो देश हैं उन्हीं पर जो है टैरिफ लगा करके बाकी देशों के साथ जो है वो सामान्य व्यापार की ओर जाना चाहेंगे, है ना? ये एक जो है बड़ा मुद्दा है। फिर जो बात है कि जो जयंत दासगुप्ता हैं, जो भारत के पूर्व डब्ल्यूटीओ में राजदूत रहे हैं, है ना? उन्होंने चेतावनी दी है कि ये जो भारत को अभी तक राहत मिली हुई है, ये टेम्प्ररी भी हो सकती है और ट्रंप जो हैं वो ये फैसला कर सकते हैं आने वाले कुछ महीनों में कि उन्हें भारत को भी निशाना बनाना चाहिए, है ना? तो क्योंकि ट्रंप जो है बहुत ट्रांजैक्शनल हैं और जो अमेरिका पर कर्ज है वो बहुत ज़्यादा हैं और ये भी देखने वाली बात है कि भारत जो अपनी रुपए मुद्रा को जो आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, तो उससे जो है ट्रंप का क्या रुख होता है उस पर, क्योंकि ट्रंप चाहते हैं कि दुनिया भर में जो है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में जो है डॉलर की जो है सत्ता वो पहले की तरह कायम रहे, लेकिन दुनिया के बहुत सारे देश जो हैं अब इस कोशिश में हैं और ख़ास तौर से जो ब्रिक्स समूह में शामिल देश हैं जिसमें भारत भी शामिल है, वो लोग इस कोशिश में है कि वो जो है बहुत ज़्यादा जो है डॉलर पर निर्भर ना रहें और अपना जो बड़ा व्यापार है वो अपनी ही मुद्राओं में कर पाएँ। तो इसलिए आ, आ, ये जो है ये भी ओपिनियन है कि भारत को जो है अभी तत्काल में नहीं, लेकिन हो सकता है कुछ महीनों के भीतर जो है एक टैरिफ का जो है सामना करना ही पड़े। आ, उसके अलावा जो है आ, ये शुल्क जो है भारत से आने वाले उत्पादों पर हो सकते हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा जो है प्रभावशाली होंगे या बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाएँगे भारत को, ऐसी उम्मीद नहीं है, क्योंकि चीन के खिलाफ अल्टीमेटली भारत की ज़रूरत तो है ही ट्रंप को, है ना? तो इसमें जो है कि आ, हाँ फिर जो है ट्रंप के कार्यकाल को देखते हुए जो है ये भी बात सामने आई है कि निर्मला सीतारमन जो केंद्रीय वित्त मंत्री हैं, उन्होंने भी ये संकेत दिया था कि सरकार जो है कुछ टैरिफ पर जो है जो है कुछ टैरिफ पर राहत दे सकती है, यानी अमेरिकन जो प्रोडक्ट्स हैं उनको भारत में अलाउ कर सकती है, लेकिन शर्त ये होगी कि घरेलू उद्योगों को जो है नुकसान नहीं होना चाहिए, है ना? तो ये जो है सरकार भी जो है थोड़ा पीछे हटने को तैयार है, ऐसा मालूम होता है, क्योंकि वो ये नहीं चाहती है कि हमारा उत्पाद जो है उधर जो है फंसे, है ना? क्योंकि हमारा एक बहुत बड़ा व्यापार का साझेदार है फिलहाल अमेरिका। तो जो प्रमुख मुद्दे हैं ट्रंप के लिए अभी ध्यान में, वो ये है कि मैक्सिको और कनाडा से सभी उत्पादों पर 25 परसेंट शुल्क लगा दिया है उन्होंने, जैसे मैंने पहले बताया आपको। चीन से आयातित वस्तुओं पर जो पहले से बहुत ज़्यादा टैरिफ लगा हुआ है, उस पर 10 परसेंट टैरिफ और लगा दिया है, इसकी घोषणा कर दी है। और मेक्सिको के जो राष्ट्रपति हैं क्लाउडिया शिनबॉम, उन्होंने भी कहा है कि अगर अमेरिका टैरिफ लगाएगा तो हम भी जो हैं अमेरिकी उत्पादों पर जो हैं वैसे ही टैरिफ लगाएँगे। और जो कार निर्माता कंपनियाँ हैं जैसे होंडा, निशान जो हैं, टोयोटा, किया, ऑडी, बीएमडब्ल्यू, है ना, फॉक्सकॉन, एलजी और कुछ चीनी आपूर्ति जो हैं ये बड़े पैमाने पर जो है मेक्सिको में ही बेस्ड हैं और यहाँ से ही जो है वो अमेरिका में जो है सप्लाई करते हैं। तो अब ये सारी कंपनियाँ जो है प्रभावित होंगी जो ट्रंप ने जो फैसला किया है। तो अब समझने वाली बात यह है कि भारत को लेकर के क्या रुख होता है और भारत किस तरह से जो है अगले चार साल अमेरिका को मैनेज करता है और अपना काम निकलवाता है, वो देखने वाली बात होगी।